मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ अभी इसी कोर्पर्ट के जैसा एक और बहुत अच्छा उशद है जो अपने स्वेंपाथ घर के बिल्कुल नज़िक हो सकता है गेंडे का फूल, गेंडा मराटी में क्या कहते हैं जेंडू जेंडू जेंडे का फूल, गेंडे का फूल In фильма हम समसे riding कहते हैं यह दुनिया की सर्वोत्तम ऑशदियों में जिमा जाता है बहुत अच्छी ऑशद इस जेंडू के फूल का इतना ताकत है आपको याद है कई बार हमारे भारत देश के सैनिक जब सीमा पर लड़ते हैं युद लड़ते हैं अभी थोड़े समय पहले आपको शाहिद याद होगा कारगिल युद्ध हुआ इस कारगिल युद्ध में भारत के 680 सैनिकों को तो भीरगती प्राफ्ट हुए और बाकी कुछ 1200-1300 सैनिक जो घायल हुए किसी को बोली लगी, किसी को भॉप लगा और सब को घाव भेंकर हो गए आप किसी भी मिलिटरी हॉस्पीटल में जाएं तो आपकी आँखों से देखेंगे कि जिन सैनिकों को भेंकर चोट लगती है, गाव होता है, गूली लगती है, दम लग जाता है उन सब को यही दिया जाता है, जेंडू के फूल का रस जेंडू के फूल की चट्नी, जेंडू के फूल की चट्नी अगर बनाके उसको लेपन किया जाए, तो बड़े से बड़ा घाव भर जाता है और यह रस पीने को दिया जाए, और जल्दी भर जाता है तो जब कारगिल युद्ध के समय अपने सेनिकों को, जिनको घायल होने की सूचनाएं की, सब को हॉस्पितल के अंदर यही उपियोग में लाया गया और बहुत अच्छी परिणा में इस जेंडू के फूल को हमेशा घर में बना के रख जिए, किसी भी तरह की चोट में खोरपड का रस मिलाएं, तो बिल्कुल सोने में सुहावी जैसा काम करते हैं, बहुत ही अदबूत कॉंबिनेशन है, जेंडू के फूल की चट्नी और खोरपड का रस मिक्स करके, खराब से खराब घाव पर लगा दीजे, पूरा शरीर सर गया हो, ऐसे लोगों को लगा दी तो आप इसको घर में लगाते रखे, जेंडू के फूल का सबसे अच्छा उप्योग है, शरीर के बाहर के अंग में कहीं भी चोट लगे, किसी भी तरह से गोली लग गई हो, बम लग गया हो, एक्सिगेंट की चोट हो, जल्दी से उसको भरना हो, दील करना हो, तो यह लाइट कमेंट और शेयर करें, और हाँ, हमारा एंडरोइट एप डाउनलोड करना ना भूलें